हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में SSC MTS की 6 अक्टूबर की फर्स्ट शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में जो भी मैं क्वेश्चन कराने जा रहा हूँ ये सारे क्वेश्चन रियल होंगे 100%। तो फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, संविधान के किस भाग में नागरिकता का उल्लेख किया गया है? तो ये किया गया है जी भाग दो के अंदर। अगर आपसे आर्टिकल पूछे तो आर्टिकल पाँच से ग्यारह तक संविधान के अंदर नागरिकता से संबंधित उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, गंगा की सहायक नदी कौन सी है? तो आंसर है यमुना, घाघरा, बागमती, रामगंगा, करनाली, ताप्ती, गंडक, कोसी, सोन। इनमें से आपको कोई भी ऑप्शन दिया गया था, अगर आपने टिक किया है तो आपका आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है छब्बीस नवंबर को। क्यों मनाया जाता है जी? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान अपनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में इसका वर्णन किया गया है? तो ये किया गया है छब्बीस आर्टिकल के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, फीफा की स्थापना किस देश में हुई थी? तो ये हुई थी इक्कीस मई 1904 में पेरिस, फ्रांस के अंदर। अगर फुल फॉर्म पूछी जाए तो फिर federation international the football association, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ज्यूरिख, स्विट्ज़रलैंड के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका निर्माण हुआ था सत्रह सौ निन्यानवे में, महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने इसका निर्माण कराया था और इसके वस्तुकार लालचंद उस्ताद द्वारा किया गया था, जो कि जयपुर के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंग्लिश से पूछा गया था, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से, place where words are kept की पंछी जहाँ रखे जाते हैं उसको क्या कहा जाता है? तो एवियरी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफिशिएंट वर्ड का एंटोनियम पूछा गया था, जिसका मतलब होता है कुशल, आइडल, डिलिकेट, यूजलेस और इनएडिक्वेट। इनमें से आपने अगर लगाया है तो आपका आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, हरे शैवाल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो हरे शैवाल को जाना जाता है क्लोरोफाइसी के नाम से। इसके अलावा अगर आपको नेक्स्ट शिफ्ट में पूछा जाए कि लाल वर्णक को किस नाम से जाना जाता है, तो इसको जाना जाता है जी रोडोफाइसी के नाम से, और भूरा वर्णक इसको जाना जाता है फियोफाइसी के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, लद्दाख में कौन सा सेंट्रल यूनिवर्सिटी है? तो ये है सिंध यूनिवर्सिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? तो ये थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जो कि इनका कार्यकाल रहा था उन्नीस सौ बवंजा से लेके उन्नीस सौ बासठ तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का मुख्यालय, तो इसका मुख्यालय है लुसाने में, जो कि स्विट्ज़रलैंड के अंदर है, और इसकी स्थापना सात जनवरी 1924 के अंदर पेरिस, फ्रांस के अंदर हुई थी। और पूछा जाए अगर इसके करंट प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट कौन है, तो वो हैं डॉक्टर नरेंद्र थरूब बत्रा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था गौतम बुद्ध का जन्म स्थान। तो गौतम बुद्ध का जन्म स्थान था लुम्बिनी, नेपाल के अंदर, और पंद्रह सौ तिरसठ ईसा पूर्व में इनका जो जन्म हुआ था। निधन हुआ था चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनगर के अंदर, यूपी के अंदर। और इनके अगर उपनाम पूछे जाएं तो सिद्धार्थ, गौतमा, बुद्ध, शाक्यमुनि। पिता का नाम शुद्धोदन और माता का नाम माया देवी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था नेशनल हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है भारत में चौदह सितंबर। चौदह सितंबर को, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा हिंदी को राज्य भाषा का दर्जा दिया गया था। अगर वर्ल्ड का पूछा जाए, वर्ल्ड हिंदी डे ये दस जनवरी को मनाया जाता है। और नेक्स्ट शिफ्ट में पूछा जा सकता है कि ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन कब हुआ और कहाँ आयोजित किया गया? तो ये अट्ठारह से बीस अगस्त दो हज़ार बीस को मॉरिशस में आयोजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज पुस्तक के लेखक, तो ये हैं जी जंपा लहरी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था तेजस जेट लड़ाकू विमान किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो ये किया गया था हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड एच ए एल द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था विजय घाट किसकी समाध है? तो ये लाल बहादुर शास्त्री जी की है, जो कि नई दिल्ली के अंदर बनी हुई है। और आज का लास्ट क्वेश्चन है एलईडी बल्ब में किस अर्धचालक का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें किया जाता है गैलियम आइसोनाइट और गैलियम फास्फाइड का। तो फ्रेंड आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर जरूर बताना। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और पास लगे बेल आइकन को भी प्रेस करना, जिससे आपको हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।